SAIL DUTY TIMING, SAIL MEIN NAUKARI KARNE WALON का ड्यूटी का टाइमिंग क्या होता है, चलिए आज मैं आप लोगों को डिटेल में समझाता हूं। मैं यहां पर लिख लिया हूं, समझने का प्रयास करिए। सबसे पहले समझिए ए शिफ्ट, मैं यहां पर लिखा हूं A shift. A shift start होता है सुबह छः बजे से और चलता है दोपहर के दो बजे तक, टोटल आठ घंटा हुआ। क्लियर है ना। इसके बाद समझते हैं B shift. B shift start होता है दोपहर दो बजे से और चलता है रात्रि के दस बजे तक, टोटल आठ घंटा। क्लियर है। इसके बाद यहाँ पर देखिए सी शिफ्ट यानी कि night shift. Night shift start होता है यानी कि सी शिफ्ट स्टार्ट होता है रात्रि के दस बजे से सुबह छः बजे तक, टोटल आठ घंटा। क्लियर है ना। अब यहाँ पर समझिएगा, जिसका डिप्टी शिफ्टिंग डिप्टी है उसको ए शिफ्ट मिलेगा, बी शिफ्ट भी मिलेगा और सी शिफ्ट भी मिलेगा। कहने का मतलब है कि जिसका डिप्टी शिफ्टिंग डिप्टी है उसको ए शिफ्ट भी मिलेगा, बी शिफ्ट भी मिलेगा और सी शिफ्ट भी मिलेगा। ठीक है। अब यहाँ पर समझते हैं जी शिफ्ट यानी कि general shift. General shift start होता है साढ़े आठ बजे सुबह से और चलता है इवनिंग पाँच बजे तक। अगर इसको आप काउंट करेंगे तो टोटल इसमें साढ़े आठ घंटा हो जाएगा, यानी कि जनरल शिफ्ट में आधा घंटा अधिक हो रहा है। शिफ्ट जो शिफ्टिंग ड्यूटी है उससे आधा घंटा अधिक हो रहा है जनरल शिफ्ट में। ठीक है, क्लियर हो चुका होगा। अब यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है office hours from ten A M, यानी कि ऑफिशियल ड्यूटी जो होता है वो दस बजे से शुरू होता है और कब तक चलेगा। अब यहाँ पर आपको समझना है ऑफिशियल ड्यूटी यानी कि ऑफिस आवर्स फ्रॉम दस ए एम यानी कि सुबह दस बजे से शुरू होता है, लेकिन कितना बजे तक चलेगा। ठीक है, यहाँ पर आपको समझना है। और ऑफिशियल ड्यूटी ज़्यादातर ऑफिसर लोग का होता है। अगर उसमें नॉन एग्जीक्यूटिव का है यानी कि वर्कर का भी ऑफिशियल ड्यूटी है, तो अगर एक बार एंट्री हो जाता है तो वो कब निकलेगा। मान के चलते हैं कि दस बजे सुबह में एंट्री कर गया, निकलेगा कब? क्योंकि निकलने के लिए गेट खुलता है, यहाँ पर मैं लिखा हूँ इससे पहले जनरल शिफ्ट में पाँच पी एम में, यानी कि इवनिंग में पाँच बजे। तो अगर दस बजे एंट्री करता है तो निकलने का चांस कब है, यानी कि पाँच पीएम में ही वो निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो 10 बजे से 5 बजे तक 7 घंटा ही हुआ। और अगर मैं बात करूँ इसमें, अगर ऑफिसर लोगों का बात मैं करूँ, एग्जीक्यूटिव का बात करूँ, तो उन लोगों का 24 आवर ड्यूटी होता है। वो जब चाहे तब एंट्री कर सकते हैं और जब चाहे तब वो निकल सकते हैं। लेकिन अगर नॉन एग्जीक्यूटिव, अगर नॉन एग्जीक्यूटिव ऑफिशियल ड्यूटी के टाइम में एंट्री करता है तो वो कब निकलेगा, यानी कि पाँच बजे, पाँच पीएम में निकलेगा, है ना, इवनिंग में पाँच बजे निकलेगा। तो टोटल यहाँ पर सात घंटा हो रहा है। और जिसका शिफ्टिंग ड्यूटी है उसको टोटल आठ घंटा ड्यूटी करना पड़ेगा। ए शिफ्ट में, बी शिफ्ट में भी आठ घंटा करना पड़ेगा और सी शिफ्ट में भी आठ घंटा करना पड़ेगा और जनरल शिफ्ट वालों को साढ़े आठ घंटा ड्यूटी करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको समझना है, जैसे ए शिफ्ट में छः बजे से स्टार्ट होता है तो गेट कब खुलेगा, साढ़े पाँच बजे से ही खुल जाएगा। यानी कि जब से ड्यूटी स्टार्ट होता है उससे आधा घंटा पहले गेट खुल जाता है। अगर आप देरी से पहुंचते हैं, अगर आप गेट में मान के चलते हैं कि गेट में आप छः बज के पंद्रह मिनट में पहुंचते हैं तो गेट बंद हो जाएगा और आपको एंट्री नहीं मिलेगा और आप अपसेंट हो जाएंगे, ठीक है ना। जैसे बी शिफ्ट दो बजे, दोपहर दो बजे से स्टार्ट होता है तो गेट खुल जाएगा डेढ़ बजे से ही आपको एंट्री कर जाना है, यानी कि डेढ़ बजे से दो बजे तक में आपको एंट्री कर जाना है। अगर दो बजने के बाद, यानी कि दो बजने के बाद अगर दस मिनट या पंद्रह मिनट हो जाता है तो आपको एंट्री नहीं होगा। उसी तरीके से हर एक शिफ्ट में है, जैसे नाइट शिफ्ट यानी कि शिफ्ट सी शिफ्ट दस बजे रात्रि से स्टार्ट होता है तो आधा घंटा पहले ही गेट खुल जाता है, यानी कि साढ़े नौ बजे रात्रि से ही खुल जाता है। साढ़े नौ बजे से लेकर दस बजे के अंदर तक आपको एंट्री कर जाना है। अगर आप देर करते हैं दस मिनट पंद्रह मिनट तो एंट्री नहीं होगा। दो तीन चार या पाँच मिनट आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन अगर ज़्यादा देर करते हैं तो एंट्री नहीं होगा और आप ड्यूटी नहीं कर पाएंगे और अपसेंट हो जाएंगे। उसी तरीके से जनरल शिफ्ट में, जनरल शिफ्ट में एंट्री करना है, यानी कि साढ़े आठ बजे तक आपको कर जाना है, यानी कि ड्यूटी स्टार्ट होता है साढ़े आठ बजे से, तो साढ़े आठ बजे तक आपको एंट्री कर जाना है। तो गेट कब खुलेगा, यानी कि आठ बजे से ही खुल जाएगा। आठ बजे से साढ़े आठ बजे तक गेट खुला हुआ रहेगा, उसी बीच में आपको एंट्री कर जाना है और ड्यूटी में पहुंच जाना है। उसी तरीके से अगर आप यहां पर बात करेंगे, ऑफिस आवर स्टार्ट होता है दस बजे सुबह से, तो गेट खुल जाएगा आपको साढ़े नौ बजे से। तो साढ़े नौ बजे से दस बजे के अंदर एंट्री कर जाना है। क्लियर हो चुका होगा। और यहाँ पर अपने मर्जी से कोई शिफ्ट नहीं मिलता है, है ना, अपने मर्जी से नहीं मिलेगा, जैसा जहाँ पर जैसा ज़रूरत हो वैसा आपको शिफ्ट मिलता है। ठीक है, तो बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। और किसी किसी का जनरल शिफ्ट, जनरल शिफ्ट किसी किसी का परमानेंट हो जाता है, हमेशा उसका जनरल शिफ्ट ही रहता है। और कुछ लोगों का क्या होता है, ए शिफ्ट भी होता है, बी शिफ्ट भी होता है, सी शिफ्ट भी होता है और जनरल शिफ्ट भी होता है। और जिसका प्योर शिफ्टिंग ड्यूटी है उसका ये तीनों होता है, ए शिफ्ट, बी शिफ्ट और सी शिफ्ट तीनों चलता है। जैसे मैं एक एग्जांपल बताऊंगा, दो दिन ए शिफ्ट रहेगा, मैं यहाँ पर समझाता हूँ, दो दिन ए शिफ्ट रहेगा, दो दिन बी शिफ्ट रहेगा, दो दिन सी शिफ्ट रहेगा, ऐसा चलता है। कहीं कहीं पर चलता है तीन तीन दिन का। यहाँ पर समझिएगा, किसी किसी डिपार्टमेंट में तीन दिन ए शिफ्ट, तीन दिन बी शिफ्ट, तीन दिन सी शिफ्ट भी चलता है। और किसी किसी डिपार्टमेंट में पूरे एक सप्ताह ए शिफ्ट, पूरे एक सप्ताह बी शिफ्ट, पूरे एक सप्ताह सी शिफ्ट, ऐसा भी चलता है। ठीक है, तो बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। अगर किन्हीं को डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा, मैं फिर से डिस्कस करने का प्रयास करूंगा।